Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, girls sweater, baby sweater, baby frock, cardigan, jacket, shawl, muffler, scarf आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने टू के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने टू फंदे एक्स्ट्रा डालने। दस नंबर की सिलाई में हम इस पैटर्न को बना लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो। अब फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। धागा अपने साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। अब एक फंदा उल्टा बुनने के बाद देखिए नेक्स्ट हमारा पैटर्न बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ये देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे इस तरीके से। फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। अब नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, दो का एक करेंगे, धागा अपने ही साइड रहेगा, दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए यही दो का एक कर लेना है, फिर दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक, फिर दो फंदे एक साथ बुन लेने हैं। ये देखिए दो फंदे एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए दो का एक किया, लास्ट में देखिए एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब देखिए रॉन्ग साइड से पैटर्न की सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेना है, नेक्स्ट फंदा उल्टा बुनेंगे। ये देखिए एक फंदा हमने उल्टा बुना। अब देखिए यहाँ पे हमने धागे को ऐसे डबल रोल कर लेना है। सिलाई में हम यहाँ पे धागे को डबल रोल करेंगे, एक हो गया, फिर ये देखिए दो, फिर एक फंदा उल्टा बुनेंगे। फिर नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा। सिलाई में धागे को ऐसे डबल रोल करेंगे, एक दो, फिर एक फंदा उल्टा। नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, देखिए एक और दो, फिर एक फंदा उल्टा। ये देखिए फिर दो बार हमने सिलाई में धागे को रोल कर लेना है, एक फंदा उल्टा। इस तरीके से देखिए एक फंदा उल्टा। फिर यहाँ पे देखिए ये सिलाई में धागे को डबल रोल करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे इस तरीके से देखिए।
ऐसे सिलाई में धागे को डबल रोल करना है, फिर एक फंदा उल्टा बुन लेना है, फिर लास्ट का फंदा भी उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए, अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, ये पहला फंदा उतार लेना है। ये देखिए धागा अपनी साइड करेंगे, एक फंदा उल्टा बुनेंगे, ये एक फंदा उल्टा बुना। अब देखिए जो ये डबल रोल करके बुना हुआ धागा है इसको सिंगल कर देंगे इस तरीके से। और देखिए यहाँ पे हमने सिलाई में धागे को एक बार ऐसे रोल कर लेना है, धागे को ऐसे सिलाई में लपेट लेंगे एक बार। और देखिए ये जो सिंगल किया हुआ धागा है और बुना हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। धागा अपनी साइड है, देखिए इस तरीके से हमने ये बुन लेना। फिर हम यहाँ पे सिलाई में धागे को एक बार लपेट लेंगे, ये देखिए। फिर नेक्स्ट वाले फंदे को ऐसे सिंगल करेंगे, ये जो डबल रोल किया हुआ धागा है इसको सिंगल करेंगे और बुना हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। ये देखिए ये दो का एक करेंगे। फिर नेक्स्ट देखिए ऐसे सिलाई में धागा लपेटेंगे, इस फंदे को सिंगल करेंगे और देखिए इस तरीके से ये दो फंदे एक साथ बुनेंगे। फिर यहाँ पे धागे को देखो ऐसे सिलाई में लपेटेंगे और डबल रोल वाला धागा ऐसे सिंगल कर लेना है इसको, और ये बुना हुआ फंदा, इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। धागा अपने ही साइड रहेगा, ऐसे सिलाई में धागा लपेट लेना है, डबल रोल वाला फंदा सिंगल करेंगे, फिर इस डबल रोल वाले फंदे को और ये फंदा, इन दोनों को एक साथ बुन लेना है। फिर यहाँ पे सिलाई में धागा लपेटना है, फिर इस फंदे को सिंगल करना है, फिर दो फंदे एक साथ। इस तरीके से हम इस प्रोसेस को रिपीट करते जाएंगे और फ्रंट साइड से अपनी थर्ड रो कंप्लीट करेंगे। ये देखिए धागा पीछे, लास्ट का फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। ये देखिए अब देखिए रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, फोर्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, रॉन्ग साइड से हमने फोर्थ रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है।
ये रॉन्ग साइड से हमारी फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे और फ्रंट साइड से हमने फिफ्थ रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। ये देखिए फ्रंट साइड से हमारी फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए रॉन्ग साइड से सिक्स रो, पहला फंदा उतारेंगे और रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए ये रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हम फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.